हेलो, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप। इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि जो रेजिस्टेंस हैं वो जब सीरीज में होंगे तो क्या बिहेवियर होगा of the voltage and the current. तो यहाँ ये फैट simulations हैं और फैट simulations के यहाँ लेफ्ट साइड में आप देख पा रहे हैं ये जो है वायर है, बैटरी है, बल्ब है, resistor, switch, whatever you want to use you can use, right, इस टाइप से। तो यहाँ मैं अभी जो है आपको ये रेजिस्टेंस हैं और इनको सीरीज में जोड़ते हैं ये इस तरीके से। लास्ट वीडियो में मैं भी आपको ओम्स के ला जब बताया था तो इनको कैसे यूज करते हैं वो समझा चुका हूँ, राइट। तो अभी इसका कनेक्शन यहाँ इस तरीके से कर देंगे। तो ये जो एक बैटरी है इसकी वोल्टेज अभी 9 वोल्ट है, दूसरी बैटरी जो है वो भी 9 वोल्ट की है और तीसरी बैटरी है वो भी 9 वोल्ट की है। तो ये तीनों सीरीज में लगे हुए हैं। तो टोटल जो वोल्टेज है वो 27 है। यहाँ इनिशियल पॉइंट है जो कि पॉजिटिव पॉइंट है, इस साइड में ये निगेटिव पॉइंट है। तो चेक करते हैं वोल्ट मीटर से, ये हम लोगों का वोल्ट मीटर है और इस वोल्ट मीटर को आप यहाँ रख सकते हैं कहीं भी, और जो इसके ये पॉइंटर है तो एक इसको पॉजिटिव पे रखेंगे, जो रेड कलर का है वो पॉजिटिव के लिए है, जो ब्लैक कलर का है वो निगेटिव टर्मिनल पे रखना है। तो टोटल वोल्टेज यहाँ पर आपको दिख चुका है कितना, 27 वोल्टेज। और ये रेजिस्टेंस है, राइट, तीन रेजिस्टेंस लगे हैं और सीरीज में है। तो यहाँ इनके अभी जो करंट है सर्किट में वो कितना है, 0.47 एम्पियर, ये एम्पियर में है करंट, ध्यान रखिए। तो अब हम लोग इस सर्किट को एनालाइज करते हैं, राइट। तो यहाँ ये जो रेजिस्टेंस है ये 10 ओम का लिया हुआ है और जैसे कि लास्ट वीडियो में बता चुका था कि इस स्लाइड से ये ऐसे स्लाइड हो जाएगा तो इसका रेजिस्टेंस चेंज होगा, राइट, इस वे में। तो आप इसका रेजिस्टेंस जो है वो रख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, राइट। दूसरा रेजिस्टेंस ये यहाँ 19.5 ओम का रखा हुआ है, तो भी आप इसको वेरी कर सकते हैं। जैसे ये मैं अभी 20 का कर चुका हूँ, राइट, ये 28 ओम का है। तो इस तरीके से ये तीनों डिफरेंट रेजिस्टेंस है। इसको आप R1 बोल सकते हैं, R2 बोल सकते हैं, R3 बोल सकते हैं। तो इस केस में क्या है कि पूरे सर्किट से कितनी वोल्टेज मिल रही है आपको, 27, राइट। लेकिन यही अगर हम लोग वन बाय वन करके चेक करेंगे तो सर्किट में अभी क्या है, करंट कांस्टेंट है इस सर्किट में। इसको मैं अगर यहाँ से हटा दूँ थोड़ी देर के लिए, राइट, तो हटाने के लिए मुझे क्या करना होगा, यहाँ क्लिक करना होगा और इसको मैं कट कर दूंगा, राइट। इसको मैं साइड में इस तरीके से रखता हूँ, इस जगह रख लेता हूँ और इनको ऐसे जोड़ देता हूँ वायर को। तो अब ये सर्किट है, यहाँ पे ये बैटरी हुआ, ये की रखा हुआ है, यहाँ पे स्विच है एक्चुअली, ये जो अभी आप देख रहे हैं, अब स्विच ओपन है और अब ये स्विच क्लोज हो चुका है, तो इसमें करंट का फ्लो हुआ। तो यहाँ आपने देख लिया कि 27 वोल्ट है, राइट। तो अब इस फर्स्ट रेजिस्टेंस के अक्रॉस देखते हैं कितना होगा। ये यहाँ पर रखा और दूसरा पॉइंटर जो है वो यहाँ पे इसके अक्रॉस रखा, तो वोल्टेज कितना मिला इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस, 4.66, राइट। तो ये R1 resistance था, वहाँ पे आपको वोल्टेज मिली कितनी, 4.6। अब R2 देखते हैं, ये इस साइड में आएगा और ये यहाँ आएगा। तो R2 के, अब ये R2 different resistance था जो अभी आपको बताया था, राइट। बैटरी जो वोल्टेज सप्लाई है अभी भी देखिए आपको उसको चेंज नहीं किया है, आप केवल रेजिस्टेंस के अक्रॉस कितना पोटेंशियल है उसको मेजर कर रहे हैं। तो अभी इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस 9.31 वोल्टेज है और इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस हम देख रहे हैं यहाँ कि वो कितना है, 13.03 वोल्ट है। तो I constant है, अभी भी I उतना ही रहेगा, राइट। यहाँ पर R के अक्रॉस जो रेजिस्टेंस है उसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो डिफरेंट डिफरेंट है। तो ये रेजिस्टेंस था 28 ओम का, ये रेजिस्टेंस था 20 का और ये आपका 10 का, 10, 20 और 28। तो 28 जब ओम रेजिस्टेंस है तो वहाँ कितना पोटेंशियल है, वो 13.03 है। और यहाँ आप दोबारा इसको देख सकते हैं, और ये आप अपने आप से करेंगे तो फिर आप यहाँ से रीडिंग भी ले सकते हैं, जो बुक में आप पढ़ते हैं कि भाई I constant रहा लेकिन V change हो जाता है, और ये V जब आप टोटल मिलाएंगे तो किस इक्वल होगा, ये इस बैटरी के अक्रॉस जितना आपने मेजर किया था वो उसके इक्वल होगा। तो अभी ये यहाँ पर कितना है, 9.31, राइट। तो अभी मैं उसको आपको ये दिखाऊं अगर, तो ये यहाँ इसके अक्रॉस रेजिस्टेंस कितना, सॉरी वोल्टेज कितना है, वो 27 वोल्ट का है। 27 वोल्ट क्यों है, क्योंकि एक बैटरी जो है वो 9 वोल्ट की है, दूसरी भी 9 वोल्ट की है, तीसरी भी 9, तो टोटल हुआ 27। तो ये जो रेजिस्टेंस है इनके अक्रॉस जो है हम आपको जो टोटल वोल्टेज डिफरेंस मिलेगा वो 27 वोल्ट का मिलेगा। तो अगर अलग अलग करते हैं तो मान लो जैसे पहले ही उसमें था, आप इसको नोट कर लेना। अभी ये यहाँ जो आएगा इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस वो आया 4.66। अगर कैलकुलेटर देखते हैं तो कैलकुलेटर से यहाँ पे राइट। तो ये कैलकुलेटर आया और यहाँ अभी कितना है 4.66। इसको और छोटा कर लेंगे तो ये आ जाएगा 4.66। यहाँ थोड़ा रख लेते हैं अभी, चलो इस तरीके से रखते हैं कि अभी भी नहीं हो पाएगा। इसको शॉर्ट करूँगा तो ये, और यहाँ रखते हैं इस वे में, तो ये आया आपका 4.66 प्लस। अब दूसरा रेजिस्टेंस यहाँ जोड़ते हैं इसका, और इस R2 के अक्रॉस कितना आया, ये आया 9.31, तो प्लस 9.31 कितना हुआ 13.97। अब तीसरे रेजिस्टेंस के अक्रॉस जोड़ते हैं, राइट, यहाँ तो कितना आया 13.03, तो plus 13.03, total 27। So by this way you have seen that potential across this resistance V1, V2, V3, उन सबको ऐड करेंगे, V1 plus V2 plus V3 कितना आएगा, जितना कि इस बैटरी के अक्रॉस पोटेंशियल था या इन तीन रेजिस्टेंस के अक्रॉस था, तो वो आपका 27 होगा, राइट। तो सीरीज में ये केस रहा, तो आप अपने आप से इस एक्सपेरिमेंट को कर सकते हैं, वायर की रेजिस्टिविटी बढ़ा सकते हैं, बैटरी का रेजिस्टेंस बढ़ा सकते हैं, और उन सब के साथ में ये आप एक्सपेरिमेंट को आप अपने आप से कर सकते हैं। तो ये आपका वायर की रेजिस्टिविटी बढ़ाएंगे तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे वोल्टेज भी चेंज हो रहा है, क्योंकि साथ साथ में करंट भी चेंज हो रहा है, राइट। तो ये करंट को आप देख सकते हैं इस वे में कि करंट कैसे चेंज हो रहा है वायर की रेजिस्टिविटी चेंज करने से, या फिर जो बैटरी की रेजिस्टिविटी है उसको चेंज करेंगे तो भी ये करंट और वोल्टेज चेंज होगा, राइट। यहाँ जो भी सिंबल हैं वो यूजुअल सिंबल यूज किए हैं, लेकिन बुक में जैसे यूज करते हैं तो वो इस तरीके से ये रेजिस्टेंस और रेजिस्टेंस के अक्रॉस आपका पोटेंशियल V1 V2, right. ये बैटरी हम लोगों ने यूज किया हुआ है ऐसे, और ये यहाँ पे स्विच था। तो अभी जो कन्वेंशनल वे है वो इस तरीके से, ये एमीटर और ये वोल्ट मीटर। तो ये रहा आपका जो है सीरीज में अगर रेजिस्टेंस लगे हैं तो आप वहाँ क्या ऑब्जर्व कर पा रहे हैं कि जो V1 V2 V3 है अक्रॉस the resistance वो चेंज होगा, और उनका सम जो होगा वो टोटल जो पोटेंशियल डिफरेंस है ऑफ the circuit उसके इक्वल होगा, V is equal to V1 plus V2 plus V3, right. और यहाँ आपने ऑब्जर्व किया कि I constant रहता है in series circuit. Next video में हम लोग देखेंगे about to the parallel circuit, right.
Thanks आपको बहुत बहुत और धन्यवाद। अगर कोई क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ सकते हैं। और फैट PHET simulations के द्वारा ये थ्रू आप इसको जो है आप भी अपने आप से एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। उन वैल्यू को नोट करके उनको आप जो बुक में पढ़ते हैं उसके थ्रू भी देख सकते हैं, राइट। कोई क्वेश्चन है तो आप क्वेश्चन पुट कर सकते हैं, या वीडियो कैसे बनाया है तो वो भी आप पूछ सकते हैं। इनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं, राइट। तो बेस्ट जो वर्चुअल लैब्स हैं एक्चुअली वो अंडरस्टैंडिंग के लिए बेस्ट हैं। तो जो आप सीरीज या पैरेलल रेजिस्टेंस का कंसेप्ट पढ़ते हैं तो I think कि अगर यहाँ मैं बता पाया हूँ तो वो आपको समझ आ चुका होगा, राइट। तो नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं पैरेलल सर्किट।